नमस्कार दोस्तों, मैं लवकुश स्वागत करता हूं आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Paisa banao में। दोस्तों देखिए, आज की इस वीडियो में हम दो ऐसे शेयर देखने वाले हैं जिन्हें आप अगर पाँच से दस साल रखते हैं तो ये आपका पैसा पचास से सौ गुना तक भी कर सकते हैं। दोनों ही शेयर देखिए लॉन्ग टर्म के लिए हैं, बहुत अच्छे हैं। शॉर्ट टर्म में भी नो डाउट के ये जो दोनों शेयर हैं बहुत अच्छे रिटर्न हमें दे रहे हैं। तो देखेंगे कौन से दो शेयर हैं, लेकिन उससे पहले कहना चाहूँगा कि वीडियो को देखिए लाइक कर दीजिए, क्योंकि आप लाइक करेंगे तभी हमें एक मोटिवेशन मिलता है। तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो का जो टारगेट रखते हैं वो रखते हैं दो सौ लाइक का। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा, तभी चीज़ें देखिए समझ में आएंगी। दोनों ही जो हमने शेयर लिए हैं, एक शेयर हमने लिया है हमारा इलेक्ट्रिक व्हीकल से, और आप ये ना सोचें कि ये टाटा मोटर होने वाला है, क्योंकि टाटा मोटर ये शेयर नहीं है। ये शेयर जो है वो टाटा मोटर से भी अच्छे रिटर्न हमें अभी दे रहा है और बहुत छोटी कंपनी है, उसको देखेंगे। साथ ही साथ एक टाटा का हम शेयर देखेंगे जो कि बहुत ज़बरदस्त पोजीशन में है और बहुत ही ज़्यादा डिस्काउंट पर फिलहाल हमें मिल रहा है। लगभग लगभग चालीस परसेंट के आसपास का डिस्काउंट पर अभी हमें वो शेयर मिल रहा है और Fundamentally Strong है, इसलिए उस शेयर को हम ज़रूर देखेंगे। तो देखिए अब बात कर लेते हैं अपनी पहली कंपनी के बारे में। ये जो हमारी पहली कंपनी होने वाली है ये हमारा इलेक्ट्रिक बसों में कामकाज करते हुए दिखाई देती है। सारे के सारे भारी वाहन ही ये बनाती है, बड़ी बसें ये बनाती है और इनकी जो बसें होती हैं वो उसमें कम मेंटेनेंस होता है और कंफर्ट ज़्यादा होता है, जिस कारण से देखिए कई सरकार जो हैं स्टेट गवर्नमेंट्स इसको प्रेफरेंस कर रही हैं। साथ ही साथ भारत सरकार भी इसको जो है प्रेफर कर रही है। तो अगर इलेक्ट्रिक बसों की बात करें तो उसमें ये राजा है फ़िलहाल इंडियन मार्केट में सबसे ज़्यादा गाड़ियाँ, सबसे ज़्यादा जो इलेक्ट्रिक बसें हैं वो इसी की बिकती हैं, इसी की सेल होती हैं। हाल फिलहाल में ही इसे एक हज़ार बसों का ऑर्डर मिला था जो तेलंगाना सरकार से था, और लगभग इतना ही ऑर्डर एक इन्हें दिल्ली सरकार से ही मिला था। तो देखिए कंपनी जो है काफ़ी अच्छा अपना बिजनेस मॉडल को बढ़ा रही है, अपना बिजनेस बढ़ा रही है। और इनकी जो बसों का डिज़ाइन होता है वो डिज़ाइन भी इस प्रकार बनाया होता है कि कोई भी बड़े आसानी से इसमें बैठ सके। और जैसे आपको देखा होगा आपने कि कई लोकल बसें होती हैं जिसमें आपको वोमेट होती है, लेकिन इनकी बसों में ऐसा फील नहीं होता है। इनकी बसें जो हैं सिंगल चार्जिंग में बहुत ही लंबी रेंज एक हमें देती हैं। एक सिंगल चार्जिंग में भी काफ़ी कई किलोमीटर तक, कई सौ किलोमीटर तक ये चली जाती हैं, जिस कारण से इनको प्रेफर किया जा रहा है, इन्हीं को सारे ऑर्डर मिल रहे हैं ज़्यादातर। तो कंपनी का नाम आप देख लीजिए, कंपनी का नाम है ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक लिमिटेड। अभी आप देखेंगे तो ये सिर्फ तेरह सौ सत्रह रुपये पर ट्रेड कर रहा है। नो डाउट देखिए बहुत सस्ता था ये पहले। पहले जब हमने एक बार इस पे वीडियो बनाई थी तब ये आठ सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, लेकिन अभी भी देखिए बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। सिर्फ और सिर्फ दस हज़ार करोड़ की कंपनी है। भी इस समय लेकिन बहुत महंगा हो गया है, एक सौ पैंसठ का है, तो थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। फिलहाल लेने में थोड़ा खतरा दिखाई देता है। लगभग हाई के आसपास अपने चल रहा है, चौदह सौ का हाई था, तेरह सौ सत्रह रुपये अभी चल रहा है, तीन सौ चौहत्तर इसका लो था। और अगर हम देखें आर ओ इसका तो आठ परसेंट का है, तो काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। बुक वैल्यू भी है एक सौ दो रुपये की।
अगर देखिए बात करें कंपनी की हम सेल्स की, तो 60 करोड़ की हुआ करती थी 2012 में, ये 60 से बढ़कर एक हज़ार इक्यानवे करोड़ की पहुंच गई है 2023 में। मतलब सिर्फ और सिर्फ 11 सालों में इतनी तरक्की इन्होंने की है। और जो प्रॉफिट 2 करोड़ का था, 2 करोड़ का 2012 में था, वो हो गया है 89 करोड़ का, मतलब 45 गुना 13 सालों में प्रॉफिट बढ़ा है इनका, तो जो कि बहुत अच्छा साइन है देखिए कंपनी के लिए। अगर हम इसकी सेल्स ग्रोथ देखें तो 84% से बढ़ी है, प्रॉफिट ग्रोथ देखें तो 78% से, लेकिन सी ए जी आर थोड़ा ज़्यादा ही बढ़ गया है एक सौ उनतीस परसेंट से, जिस कारण से आपको जो पी देखने मिल रहा है वो एक सौ पैंसठ का देखने को मिल रहा है। तो अभी थोड़ा सा वेट कीजिएगा, ये नीचे आएगा फिर आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। कंपनी के पास रिजर्व अच्छे हैं 800 करोड़ के, 807 करोड़ के, और उसके मुकाबले कर्जा है सिर्फ और सिर्फ 134 करोड़ का। तो कंपनी जो है बहुत अच्छी, बहुत ही स्ट्रॉन्ग दिखाई देती है फंडामेंटली और टेक्निकली भी, तो इसको आप कंसिडर कर सकते हैं। अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो 50% है प्रमोटर्स, एफ I I है नौ percent, D I I zero point one one percent और 40% है पब्लिक। तो देखिए अब देख लेते हैं हमारी दूसरी कंपनी। तो दूसरी कंपनी देखने से पहले एक ये न्यूज़ देख लेते हैं जो आपको खैर पता ही चल चुकी होगी कि फॉक्सकॉन ने जो है ये एक वेंचर करने वाले थे, जॉइंट वेंचर हमारा वेदांता के साथ, तो इसको जो है कैंसिल कर दिया है, जिस कारण से वेदांता के शेयर में हमें कल गिरावट भी देखने को मिली। और देखिए जो कैंसिल किया है ये जॉइंट वेंचर, इसके दो प्रमुख कारण हैं। वो एक तो ये है कि फंड, क्योंकि फंड जो है इन्हें पहले से ही देखिए वेदांता के ऊपर बहुत कर्जा है और 1.5 लाख करोड़ का ये इन्वेस्टमेंट इसमें करने वाले थे, जिसमें कि 60% हिस्सेदारी वेदांता की होने वाली थी। तो लगभग लगभग नब्बे हज़ार करोड़ रुपए ये वेदांता लगाने वाला था इसमें, जिसके लिए इन्हें लोन नहीं मिल पाया है क्योंकि पहले से ही कर्जा काफ़ी था, तो चुकाना भी बहुत मुश्किल हो जाता है, जिस कारण से ये डील हमें कैंसिल होती हुई दिखाई दी है। और दूसरी बात कि इसमें देरी बहुत हो रही थी। तो देखिए ये जो न्यूज़ हमने देखी वेदांता और फॉक्सकॉन की, ये क्यों देखी, क्योंकि हम वेदांता की तो बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन फिर भी देखिए हमने क्यों देखी, इसका एक मेन कारण है कि अब जो न्यूज़ निकल के आ रही है उसके मुताबिक ये जो फॉक्सकॉन है ये हमारे टाटा ग्रुप के साथ एक डील करने वाले हैं। ये एक सिर्फ अभी रिपोर्ट है, देखिए अभी कोई कंफर्म नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी अगर ये कंफर्म होती है तो बहुत अच्छी तेज़ी हमें टाटा ग्रुप के कुछ शेयरों में देखने को मिलेगी। तो वो शेयर हम देखने वाले हैं कि कौन सा वो शेयर है, क्योंकि देखिए वेदांता के साथ तो कर्ज की प्रॉब्लम थी, लेकिन जो हमारा टाटा ग्रुप है इसके साथ कर्ज की कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। तो फॉक्सकॉन जो है आराम से इसके साथ एक जॉइंट वेंचर कर सकता है। साथ ही साथ उसके साथ एक दिक्कत ये भी थी कि उसे कोई एक्सपीरियंस नहीं था वेदांता को चिप बनाने का, लेकिन टाटा देखिए, टाटा को जो है फिलहाल खैर डायरेक्टली तो कोई चिप टाटा प्रोड्यूस नहीं करता है, लेकिन फिर भी कुछ कंपनियां ऐसी हैं जिसमें इसने पार्टनरशिप की हुई है और वो चिप बनाती हैं। तो देखिए देखेंगे जो फॉक्सकॉन है अगर वो टाई अप करता है टाटा के साथ तो टाटा की किस कंपनी को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो चलिए चलते हैं और देख लेते हैं अपना शेयर, कौन सा शेयर ऐसा है जिसे सबसे ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है।
तो वैसे तो देखिए नो डाउट के टाटा के अगर ये सेमीकंडक्टर प्लांट लगता है तो सारे शेयर को ही लगभग फ़ायदा होगा। उसमें हम टाटा मोटर्स देखें चाहें या फिर टाटा मोटर्स या इसके अलावा टाटा पावर देखें हम, लेकिन जो मेन है देखिए सबसे बड़ी तो वो है टाटा इलेक्सी। तो टाटा इलेक्सी को मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा प्रॉफिट इसमें होने वाला है, क्योंकि हमारी जो टाटा इलेक्सी है डिजिटल टेक्नोलॉजी में ज़्यादा कामकाज करते हुए हमें दिखाई देती है, डिजिटल टेक्नोलॉजी और डिज़ाइन में। तो टाटा इलेक्सी को इससे सबसे ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है। और देखिए ये जो शेयर है टाटा इलेक्सी, ये हमें अभी भी डिस्काउंट पर देखने को मिल रहा है। और सबसे ज़्यादा फ़ायदा इसमें इसलिए भी हो सकता है देखिए, क्योंकि ये जो है हमारा एआई मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी पर भी कामकाज करते हुए हमें दिखाई देता है। देखिए अभी जो है सात हज़ार चार सौ तिरपन रुपये पर ट्रेड कर रहा है और दस हज़ार सात सौ साठ रुपये पर भी ये कभी इसने हाई भी लगाया था। तो यहाँ से अगर हम देखें तो लगभग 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 चालीस परसेंट की हमें डिस्काउंट पर अभी ये शेयर मिल रहा है। पाँच हज़ार सात सौ इसका लो था, तो अपने लो से थोड़ा ही ऊपर मिल रहा है और बुक वैल्यू है तीन सौ पैंतीस रुपये की। छियालीस हज़ार करोड़ की कंपनी है, इकसठ का पी है। पी बहुत है तो महंगा, लेकिन बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। आर ओ देखिए आप इसका इकतालीस परसेंट से ज़्यादा का है, डिविडेंड भी कंपनी देती है। सबसे बड़ी बात है देखिए कि जहां आप देखा होगा आपने कि वेदांता के साथ डेट की बहुत ही दिक्कत थी, कर्ज की बहुत दिक्कत थी, लेकिन ये कंपनी ऑलमोस्ट debt free है। अगर हम इसका सी ए जी आर देखें पिछले पाँच सालों का तो पच्चीस परसेंट से इसकी प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ी है। अगर हम इसका आर ओ ई देखें तो देखें आप छत्तीस परसेंट से सैंतीस परसेंट से लगभग बढ़ा है और डिविडेंड पे आउट भी इसने बना रखा है फिफ्टी नाइन परसेंट से ज़्यादा का। कंपनी के देखें सेल्स तो देखिए छः सौ करोड़ की हुआ करती थी, तीन हज़ार करोड़ की हो गई हैं अभी तक। और अगर नीचे देखें इसमें हम प्रॉफिट, तो प्रॉफिट जहां इक्कीस करोड़ के हुआ करते थे, सिर्फ इक्कीस करोड़ के देखना आप, और ये सात सौ पचपन करोड़ के अभी हो गए हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न हम देखें तो देखिए eight sorry forty four percent लगभग प्रमोटर्स के पास हैं और डी I I और एफ I I ने माल देखिए कितना उठा रखा है, भर भर के उठाया हुआ है। एफ I I हैं तेरह दशमलव पिचासी परसेंट और डी I I हैं तीन दशमलव चौवन परसेंट। पब्लिक के पास क्या है सिर्फ थर्टी एट परसेंट। और देखिए एफ I I और डी I I अपना स्टेक जो है कभी सेल नहीं करते हैं। इसमें सबसे बड़ी बात है देखिए, है ना, कितनी भी गिरावट आई लेकिन इन्होंने अपना जो स्टेक है वो सेल नहीं किया, क्योंकि इसका जो फ्यूचर है बहुत अच्छा इस कंपनी का फ्यूचर दिखाई देता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में ये दो शेयर, वीडियो अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और दोस्तों लाइक का ध्यान जरूर रखिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।